नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं भैजी टेक्निकल आज मैं आपसे बात करने वाला हूं लिनो दौरा लांच किये गए इनके दो लेटेस्ट स्मार्टफोन जिनका नाम है यहां दोस्तों मंगलवार को भारती बजारों में लांच हो गया है जो कि आप इसको फ्लिप काट और एमेजॉन से सतरा तारीक से ले सकते रहे याने सतरा अक्टोबर को रात को एविलेबल हो जाएगा याने सोला की नाइट से आप एविलेबल हो जाएगा आपको चीए तो प्ले सकते हैं जहां Z की कीमत रखी गे 40,000 रूपए और Moto Z Play की कीमत रखी 25,000 रूपए तो इसमें क्या ऐसी खास बात है जो कि है उसके बारे मैंने वीडियो बना है उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक में नीचे दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में तो आपको बता दे कि आ है एक्चुली एक modular phone है यह दोनों जो कि आप पीछे से इसमें बहुत सार एक्सेसरी जाते हैं एक्स्टा जो लगा सकते हैं हम उसी को मौड कहते हैं तो आइए हम इसके बारे में देखते हैं चार-पांच एक्सेसरी नों लांच किया जिसको की आप अलग से ले सकते हैं आपको साइड बता चुका Amazon और भारती बजारों में से तो आइए देखते हैं उसके स्पेसिफिक्शन के बारे में और उसके डिटेल्स के बारे में देखेंगे हम कहां से आप इसको कैसे लगा जाय सकता है उसका कैसे दिखेगा आपको सारे इस चीज वीडियो में देखें कि यह पीछे से कनेक्ट होते हैं बैकग्राउंड से आपके फोन के बीछे जो 6 दॉड़ यह दिख रहे यहां पर स्वोडा इस से कनेक्टेड होते दोनों फोन में प्ले और जैड में यह स्पिकर के ट्रांस्फॉर्मेशन और कि आया मॉंड्स के रूप में यह देख़े य जिसकी कीमत रखेगे 19,000 रूपय लेकिन आप फोन के साथ पर्चेस करोगे तो आपको 16,000 रूपय में मिलेगा तीसरा प्रोड़क है इनका पाउर पैक इसको आप 500 रूपय में ले सकते अलग से इसको 6000 रूपय कीमत रखेगे यह अलग अलग तरीके से इनके बैक कवर है जो कि 800 रूपय से 1200 रूपय के बीचे मिलेंगे उन्होंने कैमरा के बारे में शायद नहीं दिखा है तो कैमरा के बारे में आपको दिखा देता हूं आगे चलते हैं वीडियो के बारे में देखते हैं तो मोटो मॉट्स इस तरह से हैं दोस्तों ये कैमरा शाहद उन्हों ने वीडियो में नहीं दिखा है हैसल बाइल का टूस्जूम का कैमरा आता है काफी अच्छा है इसमें 10x का जूम के साथ में आता है पंदराजامना रुपे माहा आपको मिल जाएगा है अब ग्यूदा क्षों लेंगे तो परे कंपको मिल जाएगी अलग से लिए तो मेंत पड़े्टर करे highest इस어주 writing कर शाहत ये सेंपल दिखाया और कुछ देखते यह से यह 60. यह 24. यह स्पीकर ही आ तरहे बैटोरियं expose Ltd यह प्रोजेक्टर हो गया जराग एक इसमार कुछ भी नहीं दिखा Secretary इसमें कुछ नहीं दिखाया है आई आगे चलते हैं और कुछ देखते हैं इसमें प्रोजेक्टर के बारे में चीजे दिखा है यह प्रोजेक्टर चार पांच चीजे हमने देख लिए अलग से देखते हैं चलो एक करके हम इसको अलग से देख लेते हैं सबसे पहले बढ़ते कि डारेक्ट स्वेसिफिकेशन पर आते हैं इन बिल्ट ग्यारों सब्सक्राइब बैटरी के साथ में अच्छी बात है लेकिन साट मिन्ट तक ही प्ले करेगा एक फ्यूटी पूर्टी के रिजोलिशन में जो कि आप 60 इंच की स्क्रीन सक्रीन बना सकते हो अपने कोई भी दिवाल या कहीं भी आप वीडियो देखने के लिए 16 इंच की आपके एस्पेक्ट रिश्यो मिलेगी तो इसमें यहीं ज्यादा कुछ एडिशनल है नहीं क्योंकि एडिशनल डिवाइस अभी भारती बज़रों में सब नए नए आए हैं त इसको देख लेते इसके स्पेसिफिक्शन आप एक बर पिक्चर देख लिए इस तरह से निकलता जैसे आपको यह नौर्ण पांच-शेज़र रुपे के जो कैमरा जाते है उस तरह से है लेकिन इसकी क्या है चलिए देख लेते हैं कि 125 ग्राम का 12 मेंगे पीजल का यह कैमरा आप टेलेक्स ऑप्टिकल जूम है फोरेक्स डिजिटल जूम है अगरा भी है इसके साथ में वाइड बैलेंस है प्रो मोड है फोकस मोड है कैप्चर मोड बहुत सारी मोड से आईसो अगरा बहुत सारी सेटिंग कर सकते हैं इंटरेक्ली प्रोफेशनल तो नहीं है लेकिन आपको उसकी तरह एक experience देगा storage आपके जो भी फोन पर जाएगे इसका कोई इंटरन storage नहीं और नहीं battery आपके फोन से बैटरी भी लेगी तो यह हो गया hazard blade के camera के साथ में यह JBL का speaker है जो कि आपको 6000 रुपे में मिलेगा आज साथ में खरीते ने तो 7000 रुपे का आपको इसकी है 79 ग्राम बहुत light weight आप लेके जा सकता आपको power bank की कोई जरूत नहीं पड़ेगी इसके अंदर यह भी अच्छी चीज एक दिये और लास्ट में आता है इनका पांच वा जो लास्ट फीचर है वह मोटो स्टाइल जो कि आप इसके फ्लिप बैक कवर रहती है जो कि आ कारती बज़ारों की जाब से काफी expensive है अगर जिसको पसंद हो ले सकता मुझे तो काफी पसंद आये क्योंकि इस तरह का पहला मॉडिलर फोन आया है हाला पहला तो नहीं कह सकते लेकिन काफी पीचर साथ में पहला आया क्योंकि LG ने इसके पहले launch किया है तो आशा करता हूं